हेलो फ्रेंड्स, आज आप मेरे साथ 32 चेस्ट के लिए कटोरी ब्लाउज़ की कटिंग देखने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिए और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो ये मैंने नाप लिख रखा है, इसी के अकॉर्डिंग हमें फैब्रिक की कटिंग करनी है। तो यहाँ हमें लंबाई बनानी है तेरह इंच, चेस्ट है हमारे पास थर्टी टू, कमर है हमारी सत्ताईस, शोल्डर है चौदह इंच, स्लीव की जो लेंथ है वो है पाँच इंच और उसकी गोलाई है दस इंच। आगे के लिए नेक छः इंच और पीछे के लिए है दस इंच। तो इसी नाप से हमें कटिंग करनी है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमारे पास फैब्रिक कितना है। मेरे पास ये जो फैब्रिक है ये लगभग अस्सी सेंटीमीटर है, यानी थोड़ा सा कम है अस्सी सेंटीमीटर में। तो सबसे पहले हम लेंगे इसकी लेंथ। तो तेरह इंच लंबाई है, जैसा फोल्ड आता है कपड़ा बस वैसा का वैसा फोल्ड है। और क्योंकि ये सिंपल ब्लाउज है, अगर अस्तर वाला होता है तो एक इंच, और सिंपल है मैं पट्टी इसके साथ में रख रही हूँ तो मैंने इसमें लिया है डेढ़ इंच ऐड करके, यानी कि साढ़े चौदह इंच। हाफ इंच ऊपर आ जाएगा सिलाई मार्जिन और एक इंच की पट्टी हम नीचे से फोल्ड कर लेंगे, यानी अलग से पट्टी नहीं लगानी है। उसके बाद आते हैं हम शोल्डर पर। तो यहाँ पर हमारा शोल्डर है चौदह इंच टोटल, और ये क्योंकि कपड़ा डबल फोल्ड में है तो उसका हम हाफ कर लेंगे, यानी सात इंच। अब हमें पीछे के नेक के अकॉर्डिंग इसे कम करना है, यानी पीछे जब दस इंच नेक होता है तो उसमें से आपको दो इंच लेस करना है शोल्डर में से। तो ये मैंने दो इंच पर निशान लगा दिया, लेस कर लिया दो इंच। अब यहाँ से लेंगे हम छः इंच। अगर आपकी स्लीव की गोलाई कम है, दुबली पतली है स्लीव, तो आप इसको साढ़े पाँच पौने छः इंच कर सकते हैं। अब देखिए थर्टी टू का चौथा हिस्सा जो होता है वो है आठ इंच, और उसके बाद मैं रख रही हूँ इसमें डेढ़ इंच मार्जिन, और आप चाहें तो कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद देखिए कमर, कमर का भी हम वन फोर्थ निकाल लेंगे। तो यहाँ पर ये वन फोर्थ आ जाता है लगभग पौने सात इंच, और ये एक इंच की डाट जो हम पीछे के साइड में लेते हैं वो आ जाएगी, और उसके बाद में डेढ़ इंच का हमारा ये मार्जिन। तो ये लगभग सेम ही रहेगा क्योंकि ज़्यादा चेस्ट और कमर में फ़र्क नहीं है। और यहाँ पर हम गोलाई लेंगे डेढ़ इंच की। यहाँ पर मैं नेक की जो चौड़ाई है वो रख रही हूँ ढाई इंच, क्योंकि मैं पाइपिंग लगा रही हूँ। आप अगर पट्टी लगाते हैं तो थोड़ा सा कम ले सकते हैं। और गले की लंबाई हमें दस इंच बनानी है, तो ये मैंने ले लिया है साढ़े दस इंच। अब ऊपर से तो मैंने ढाई इंच लिया है, लेकिन यहाँ पर मैं चौड़ाई इसकी रख रही हूँ तीन इंच, और ये राउंड शेप दे देंगे।
तो ये हमारा पिछला हिस्सा कटिंग हो गया है। अब हम इसी के अकॉर्डिंग अपना अगला हिस्सा कटिंग करेंगे, लेकिन ये हम डायरेक्ट कपड़े पर नहीं करेंगे, हम सबसे पहले फर्मा कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर हाफ इंच मैंने हुक पट्टी के लिए मार्जिन छोड़ा है, पिछला हिस्सा वैसा का वैसा मैंने इस पर रख लिया है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, निशान लगा लेना है गले की तरफ और ये हो जाएगा हमारा arm hole. As it is हमें इसे छापना है, सिर्फ हमें इसे लंबाई में एक सिलाई वाला जो मार्जिन होता है उतना हमें इसमें ऐड करना है, यानी लगभग पौन इंच तक, एक इंच में थोड़ा सा कम। तो ये लेंथ हमें बढ़ा लेनी है क्योंकि बेल्ट जो है आगे कटिंग होगा और वो अटैच भी होगा, तो उसी का मार्जिन हमें इसमें ऐड करना है। उसके बाद आगे का गला जो है वो है छः इंच, तो ये मैंने साढ़े छः पे निशान लगा लिया है और यहाँ पर हम दे देंगे राउंड शेप। अब ऊपर से हम साढ़े ग्यारह इंच पर एक निशान लगाएंगे जहाँ से हमें अपना बेल्ट अलग करना है। उसके बाद लगभग एक इंच तक हम इसे तिकोना हिस्सा दे देंगे, बेल्ट वाला जो तिकोना हिस्सा है वो ड्रॉ कर लेंगे। फिर आर्म होल को हाफ इंच गहराई देंगे, अगला हिस्सा है तो यहाँ पर हाफ इंच मैंने इसको डीप कर लिया है। अब उसके बाद हमें इसमें से कटोरी कितनी कट करनी है तो उसका एक फार्मूला है, थर्टी टू चेस्ट में हम सिक्स से डिवाइड कर लेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है फाइव पॉइंट थ्री थ्री, यानी कि आप इसे सवा पाँच इंच मान सकते हैं। तो यहाँ पर ये हुक पट्टी वाला मार्जिन छोड़कर हम इसे सवा पाँच इंच ले लेंगे और यहाँ पर आर्म होल पर हम लेंगे इसे सवा दो इंच और गले के साइड में पाँच इंच या साढ़े पाँच इंच आप ले सकते हैं। उसके बाद हम इसे देंगे गोलाई। तो इस तरीके से हमारा बेल्ट अलग हो जाएगा। तो यहाँ पर बेल्ट में एक इंच जो है उलट पट्टी भी शामिल ही है। तो ये और ये दो चीज़ें सेम रहेगी। हमें जो है कटोरी को बढ़ाना होगा एक इंच। तो यहाँ पर कटोरी को आप इस तरीके से रखें कि वो कपड़ा जो है वो तिरछा हो जाए, यानी कि ओरेब हो जाए, और ये जो साइड से कपड़ा निकला है यहाँ पर हमारे ये तीनों पार्ट्स आ जाएंगे। तो सबसे पहले कटोरी लेंगे हम। तो ये तिकोना हिस्सा है, ये बीच वाली सिलाई में आ जाएगा। आप इसको सीधा नहीं लें, इसको हम करेंगे तिरछा इस तरीके से। तो ओरेब हो जाएगी हमारी कटोरी, और जो ओरेब होगी तो फिटिंग इसकी अच्छी आएगी। तो सबसे पहले हम इसे ड्रॉ कर लेते हैं।
तो ये हमने ड्रॉ कर ली है। अब हम इसे बढ़ाएंगे, दोनों साइड से बढ़ाएंगे हम इसको, तो लगभग डेढ़ इंच बढ़ेगा, हाफ इंच बढ़ा लेंगे हम इस साइड से, लेकिन गले की साइड हम इसको नहीं बढ़ाएंगे। और यहाँ पर अटैच होने के अकॉर्डिंग जितना अटैच होने में मार्जिन लगता है बस उतना ही हमें इसे बढ़ाना है। और यहाँ से एक इंच, तो वापस हम इसकी गोलाई दे देंगे। तो इस तरीके से हमें अपनी कटोरी को बढ़ाना है। तो ये हमारी कटोरी हो जाएगी। आप इसको डबल फोल्ड करके बीच वाला सेंटर वाला निशान लगा सकते हैं। और ये है लंबाई में ढाई इंच और चौड़ाई में क्योंकि चेस्ट है कम तो एक इंच आप दोनों साइड से चौड़ाई में यानी टोटल दो इंच ले सकते हैं। तो ये वाला हिस्सा भी हमारा कटोरी के पास से निकल जाएगा। बस ध्यान रखें गले के साइड में ये किनोर नहीं आए कपड़े की, तो वो मैंने निकाल दी है। और ये हो जाएगा हमारा बेल्ट। तो ये तीनों ही पार्ट्स आगे के हो गए हैं। अब देखिए हमारी स्लीव के लिए हमारे पास बहुत सारा कपड़ा बचा है। हमें छोटी स्लीव लेनी है, आप चाहें तो इससे दस इंच तक की स्लीव बना सकते हैं। तो आस्तीन की जो लंबाई है वो हमें पाँच ही बनानी है और गोलाई उसकी लेनी है दस। तो एक इंच मैंने मार्जिन छोड़ लिया है उलट पट्टी के लिए। और उसके बाद हमारी स्लीव है पाँच इंच और हाफ इंच जो है हमारा मार्जिन, यानी कि टोटल हम ले लेंगे इसको साढ़े छः इंच। उसके बाद यहाँ से साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगाएंगे, तीन से साढ़े तीन, जितना आपकी स्लीव छोटी है उस अकॉर्डिंग आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको सीधा कर लिया है। अब हमारी आगे की गोलाई जो है वो है दस इंच, यानी उसका हाफ हो जाता है पाँच इंच। और ये जो साढ़े तीन इंच पर हमने लाइन खींची है यहाँ पर हम ले लेंगे छः इंच। उसके बाद जो हमने ब्लाउज़ में मार्जिन रखा था डेढ़ इंच, स्लीव में भी उतना ही रख लेंगे डेढ़ इंच का मार्जिन। और ऊपर से हम इसको दे देंगे गोलाई।
तो इसका सेंटर निकालते हुए अगले दो हिस्सों को हम हाफ इंच गहराई दे देंगे। अब इसके बाद में भी हमारे पास इनफ कपड़ा बचा है, आप चाहते हैं तो स्लीव लंबी भी कर सकते हैं और उसके बाद पाइपिंग के लिए ये कपड़ा यूज़ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें।